हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं Meg07 का, जो कि हमारा ब्लॉक फर्स्ट है नॉन फिक्शनल प्रोज से, यूनिट सेकंड Sri Aurobindo. तो इनका एक नॉन फिक्शनल प्रोज है, इनका एक ऐसे है, उसको देखेंगे हम। सबसे पहले इनकी लाइफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो ये पैदा हुए थे 15 अगस्त 1872 में कलकत्ता में, जो कि ब्रिटिश ऑक्यूपाइड इंडिया था तब। और उसके बाद इनकी जो डेथ हुई थी वो हुई थी प-, अ, 5 दिसंबर 1950 में, अ, 78 ईयर के थे ये तब। और इन्होंने पढ़ाई की थी यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज से। तो इन, इनके जो फादर थे ना, वो चाहते थे कि ये जो थे सिविल सर्विस में जाएं, और इन्हों-, ये इन्होंने बिल्कुल वैसा ही किया है। इन्होंने बाहर, तभी इनके फादर ने इनको जो है इंग्लैंड में पढ़ाया, इनके बाकी दो भाई थे उनको भी इंग्लैंड में पढ़ाया। ये सबको जो है सिविल सर्विस में ज्वाइन करवाना चाहते थे, लेकिन जो इन्होंने सिविल सर्विस का एग्ज़ाम क्रैक कर भी दिया था और ये ट्रेनिंग भी कर ली थी इन्होंने 2 साल की, लेकिन बाद में इनको लगा कि ये जो थे ब्रिटिशर के अंडर जो है जॉब नहीं करेंगे, तो इसीलिए इन्होंने वो जॉब नहीं की। और इसके बाद ये जो थे बहुत ही फेमस, अ, इंडियन फिलोसफर थे, योगी थे, गुरु थे, पोइट थे, नेशनलिस्ट थे, इंडियन क्रिटिक, अ, क्रिटिक्स थे। तो इनका बहुत ज़्यादा फील्ड में इन्होंने काम किया हुआ है। और बाद में इन्होंने जो थी ज्वाइन की थी इंडियन मूवमेंट को भी ज्वाइन किया था इंडिपेंडेंस के लिए, जो कि ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट था। लेकिन बाद में इनका जो इन्फ्लुएंस था ना, वो एज अ लीडर, अ, रहने के बाद ये जो थे स्पिरिचुअल रिफॉर्मर बन गए थे, मतलब स्पिरिचुअलिटी की तरफ ज़्यादा चले गए थे। और इन्होंने जो है इंट्रोड्यूस किया vision on human progress and spiritual evolution के ऊपर, मतलब ह्यूमन की जो प्रोग्रेस है वो किस तरह से स्पिरिचुअल एवोल्यूशन के साथ जो है लिंक करती है। तो आज हम इनका जो वर्क देखने वाले हैं वो है एक एसे Is India civilized. ये जो एसेज थे इनके ना, ये आर्या नाम की एक मैगजीन होती थी उसमें छपा करते थे। मतलब ये 1918 से लेकर के 1919 के बीच में बहुत सारे एसेज छपे थे इनके, और बाद में इन सारे एसेज को जो है इकट्ठा करके जो है पब्लिश करवाया गया बुक की फॉर्म में, जिस बुक का नाम दिया गया फाउंडेशन ऑफ Indian Culture, जो कि 1953 में पब्लिश करवाई गई। तो ये जो एसे है ना, ये फाउंडेशन ऑफ Indian Culture नाम की एक बुक का एक एसे है। और ये जो एसे इन्होंने लिखा था ना, ये लिखा था इन्होंने इंस्पायर होकर के एक, अ, एक जो इन, जो ब्रिटिश क्रिटिक्स थे उन्होंने अटैक किया था इंडियन सिविलाइजेशन के ऊपर, जिनका नाम था विलियम आर्चर। तो इन्होंने डायरेक्ट अटैक किया था इंडियन सिविलाइजेशन के ऊपर, तो इनको जवाब देने के लिए इन्होंने ये ऐसे लिखा था। ऐसा नहीं था कि ये जो, अ, विलियम आर्चर थे इनको जो है किसी और ने रिस्पॉन्स दिया नहीं था इस अटैक के लिए। एक राइटर थे जॉन, अ, वुडरॉफ, इन्होंने जो है इवन बुक लिखी थी इनके रिस्पॉन्स में, इनका जो अटैक था उसके रिस्पॉन्स में, Is India civilized. तो ये जो Sri Aurobindo थे ना, इन्होंने भी इन्हीं का जो टाइटल था, इनकी बुक का जो टाइटल था वो अपने एसे के लिए यूज़ किया, Is India civilized. तो यही टाइटल इन्होंने भी यूज़ किया। और जो इम्पोर्टेंस वुडरॉफ ने बताई हुई है अपनी बुक में Is India civilized, उसी को जो, उसी की इम्पोर्टेंस को जो है अंडरलाइन किया, उसी को बताया। और वो हम आगे देखेंगे कि Sri Aurobindo ने क्या-क्या बताया है इस एसे में। तो शुरू करते हैं।
तो राइटर यहाँ पर इस ऐसे में कहते हैं कि जो इंडियन, हमारा जो बेसिकली Indian Culture है, इंडियन लैंड है, वो जो है स्पिरिचुअलिटी को जो है बहुत ज़्यादा मानती है। मतलब Indian Culture में ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है स्पिरिचुअल वेलबींग ऑफ, स्पिरिचुअल वेलबींग को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है एज़ कंपेयर टू माइंड और बॉडी के मुकाबले। मतलब हम जो है आत्मा को ज़्यादा, ज़्यादा एक तरह से अटेंशन देते हैं। और वहीं दूसरी तरफ जो वेस्टर्न कल्चर है वहाँ पर ज़्यादा अटेंशन दी जाती है बॉडी और माइंड की ज़रूरतों को, ना कि हमारी आत्मा की ज़रूरतों को, स्पिरिचुअलिटी को। तो यहाँ पर जो राइटर है वो फोकस कर रहे हैं कि किस तरह से एक कल्चर और सिविलाइजेशन जो है हमें ट्रू हैप्पीनेस दिला सकते हैं, मतलब उसकी डेफिनेशन को बता सकते हैं हमें प्रॉपरली। तो यहाँ पर Sri Aurobindo कहते हैं कि जो ट्रू हैप्पीनेस है ना इस वर्ल्ड में, वही जो मैन होता है उसका एम होता है उसको पाना, और वो ट्रू हैप्पीनेस उसको मिल सकती है जब वो जो है फाइंड करे और मेंटेन करे नेचुरल हार्मोनी को। किसके बीच में? स्पिरिट, माइंड और बॉडी, आत्मा, दिमाग और बॉडी के बीच में मतलब एकता लाए वो इन तीनों चीज़ों के अंदर, तभी उसको जो है ट्रू हैप्पीनेस मिल सकती है। और यहाँ पर आगे राइटर कहते हैं कि एक जो सोसाइटी है ना, वो यहाँ पर जो स्पिरिचुअल एस्पेक्ट होता है उसको पूरी तरह से इग्नोर कर देती है, एक सोसाइटी, एक कंट्री जो भी हो, और जो इसको इग्नोर करती है ना, वहाँ के व्यक्तियों की जो लोग हैं वहाँ की पर्सनैलिटी कभी भी परफेक्ट नहीं बन सकती है उन, उन लोगों की, उस कंट्री के लोगों की। जो सोसाइटी सिर्फ मटीरियलिस्टिक आउटलुक पर ही बेस्ड हो, मतलब मटीरियलिस्टिक सोसाइटी हो जो चीज़ों के साथ अपनी खुशियों को नापती हो, वो कभी भी ट्रू हैप्पीनेस और स्पिरिचुअल जॉय कभी पा ही नहीं सकती, और ये चीज़ें उनको, ये सारी चीज़ें दे ही नहीं सकती है जो मटेरियल आउटलुक होता है। और अपने लोगों को इसीलिए जो लोग हैं उनको जो है वो अनहैप्पी लाइफ ही जीते रहेंगे, उन वो लोग जो है कभी हैप्पी लाइफ जी ही नहीं पाएंगे। इवन उनकी लाइफ में जो है बहुत सारी कंफर्टेबल चीज़ें होती हैं, उनके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो हैप्पी लाइफ जी ही नहीं पाते हैं। और इसी तरह से जो वेस्टर्न वर्ल्ड है ना, उसका एस्पेक्ट भी यही है, मतलब उसका, उसमें भी जो स्पिरिचुअलिटी है ना वो ऑलमोस्ट मिसिंग है, और वहाँ कोई भी नेचुरल हार्मोनी नहीं है, जैसे फिजिकल हो गया, मेंटल हो गया, स्पिरिचुअल हो गया। हम कहते हैं ना ये तीन चीज़ें एक साथ मिलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है हैप्पी लाइफ के लिए। तो ये तीनों जो एस्पेक्ट हैं वो बिल्कुल मिसिंग है, और इसीलिए वहाँ के लोग जो है अनहैप्पी है, ग्लूमी है, ब्लीक है, मतलब उदास हैं, बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं और बेरंग ज़िंदगी जीते हैं। वहाँ का एटमॉस्फेयर भी ऐसा ही बन गया है। और जो विदाउट स्पिरिचुअल हैप्पीनेस के जो है ह्यूमन बीइंग जो है हैप्पी और सेटिस्फाइड हो ही नहीं सकता है, यहाँ पर राइटर कहते हैं। तो जो लोग हैं वो रेस्टलेस हैं और हमेशा शांति ढूंढते रहते हैं, पीस ऑफ माइंड ढूंढते रहते हैं। तो उनके जो ये जो वेस्टर्न पीपल हैं उनको लगता है कि मटीरियलिस्टिक कंफर्ट उन्हें जो है ट्रू हैप्पीनेस और प्रोग्रेस दे सकता है, लेकिन ये बहुत ही बेकार थिंकिंग है, एब्सर्ड थिंकिंग है। वो लोग जो है मटीरियलिस्टिक प्रोग्रेस को जो है समझ लेते हैं सोर्स ऑफ हैप्पीनेस और सक्सेस जो है अपनी लाइफ की।
जो कि एक बहुत ही गलत भावना है। राइटर यहाँ पर कहते हैं कि वो लोग जो है ना वेल्थ पावर के पीछे भागने लग जाते हैं, ह्यूमन वैल्यू को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं और इसका रिजल्ट ये होता है कि वो जो है बहुत ज़्यादा सेल्फिश बन जाते हैं, ग्रीडी बन जाते हैं, वायलेंस का यूज़ करते हैं, अग्रेशन का यूज़ करते हैं और वो लोग जो है इंसानियत को मतलब इंसान को इंसान समझते ही नहीं है, इंसान को एक बिना आत्मा की हड्डी, स्केल्टन वाला ढांचा और एक मशीन समझते हैं और ये सब उन्हें कभी भी ट्रू हैप्पीनेस नहीं दिलवा सकता है। और यहाँ पर जो Sri Aurobindo है वो कहते हैं कि Indian Culture और वेस्टर्न कल्चर में ना यही डिफरेंस है कि Indian Culture जो है ना स्पिरिट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है यहाँ पर, और यहाँ पर जो है प्रोग्रेस की भावना जो है ना स्पिरिचुअल होती है, मतलब आप जो है अपनी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट करो तो आपकी अपने आप प्रोग्रेस हो जाएगी। और इंडिया की यही जो बात है ना वो इसको जो है पूरी दुनिया से अलग करती है, यूनिक बनाती है, पूरी दुनिया इससे तभी इसी कारण से अलग है, इसी सोच से अलग है। और क्योंकि जो इंडिया का कल्चरल कॉन्सेप्ट है, जो हमें हमारे कल्चर सिखाता है, सिविलाइजेशन सिखाता है, वो एटर्नल है, मतलब एक तरह से हमें हमारी जो अपलिफ्टमेंट ऑफ सोल को सिखाता है, ह्यूमन ह्यूमन वैल्यूज़ को सिखाता है, मॉरलिटी को सिखाता है, धर्मा को सिखाता है, सेल्फ सेक्रीफाइस को सिखाता है और nobility of thought and action, action और थॉट में नोबिलिटी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हमें सिखाता है। और ये जो लाइन है ना सिर्फ ये जो है स्पेशलिटी नहीं बताती है Indian Culture की, उसको हाईलाइट नहीं करती है, बल्कि Aurobindo की जो साइकोलॉजी है, जो यहाँ पर इनकी फिलॉसफी है, उसको भी बताती है। जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है Indian Culture का वो स्पिरिचुअल प्रोग्रेस ऑफ मैन के ऊपर जो है बेस्ड है, उसके इर्द गिर्द इर्द गिर्द घूमता है। और हमें जो है ना ट्रू सेल्फ को खोजना होता है, मतलब खुद को खोजना होता है और हमें जो है अपने आप को खोजना होता है। और इसीलिए हम जो है जैसे धर्मा को इंस्टिट्यू इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं, जैसे धर्मा हो गया, एक तरह से हम धर्म कर्म करते हैं, जो एक तरह से हम मानते हैं ना, हम कर्मा में मानते हैं कि आप जो बोओगे वही आपको मिलेगा, तो आप जितना अच्छा करोगे आपको उतना ही अच्छा मिलेगा। तो ऐसी सोच होती है यहाँ के लोगों की, जो हमें जो है स्पिरिचुअल प्रोग्रेस के रास्ते पर लेकर के जाती है और प्रोग्रेस की भावना जो है यहाँ पर स्पिरिचुअल माना जाता है उसको। और जो Aurobindo है वो यहाँ पर जो है इंडियंस को वार्न भी कर रहे हैं, उनको जो है चेतावनी भी दे रहे हैं कि उनका जो पैशन है ना, जो मतलब वो वेस्टर्न कल्चर की तरफ जा रहे हैं, सिविलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, ये जो वेस्टर्न कल्चर है एक बाहरी चमक है सिर्फ, इसकी नकल मत करो, इसको इमिटेट मत करो, वरना आप लोग जो है बर्बाद हो जाओगे, ये आपको बर्बाद करेगा, ये आपको बर्बादी के रास्ते पर लेके जाएगा, दुखी करेगा और आपको ट्रू हैप्पीनेस नहीं देगा। इवन जो राइटर है ना इंडियन इंडियन को जो है इंस्पायर कर रहे हैं यहाँ पर कि आप जो है स्पिरिचुअल लीडर का जो रोल है ना वो निभाइए, दुनिया को भी इसका रास्ता दिखाइए। तो अब जो राइटर हैं वो यहाँ पर कोशिश करते हैं कुछ अलग फीचर बताने की इंडियन सिविलाइजेशन और Indian Culture के, कि जो खुद की खोज है और जो आत्मा की खोज है, मतलब स्पिरिचुअल खोज और सेल्फ खोज है, वो जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है इंडियंस के लिए, क्योंकि बहुत टाइम पहले इंडिया के जो बेस्ट माइंड थे उन्होंने ये खोज की थी कि ये जो सब कॉन्टिनेंट था ना हमारा, जहाँ पर आज हम रहते हैं, यहाँ पर जो जीवन को सस्टेन करना मतलब लाइफ जीना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। तो यहाँ के लोग जो थे फ्रूट और रूट खा करके जिंदा रहते थे और हारमोनी और कल्चर में रहते थे, एकता के साथ रहते थे और फॉरेस्ट में लाइफ जीते थे और अपने आप को जो है समर्पित कर देते थे एटर्नल ट्रुथ की तरफ, जो सच है उसकी तरफ, और सारा ध्यान जो है सेल्फ रियलाइजेशन में लगा देते थे, साधना में लगा देते थे। जैसे हमारे ऋषि मुनि होते थे ना, वो ऐसा ही करते थे, हमारे जो वेदों में लिखा हुआ है वो ऐसा ही लिखा हुआ है। तो राइटर की इच्छा है कि यहाँ पर जो इंडिया है ना उसको पूरी दुनिया को जो है गुरु का रोल प्ले करना चाहिए, मतलब एक गुरु की तरह, क्योंकि इंडिया को जो है माना जाता है, बहुत से लोग मानते हैं कि इंडिया जो था गुरु था पूरे वर्ल्ड का। और बहुत से लोगों का यही मानना है कि अगर दुनिया को बचाना है और उसको जो है लाइट में लाना है, दुनिया को रोशनी दिखानी है, तो इंडिया से ही वो जो लाइट है ना वो इंडिया से ही आनी चाहिए। तो एक वेल नोन जापानीज सेंट है, मतलब जो गुरु होते हैं, उनका भी यही मानना है कि अगर दुनिया को जो है केओस से बचा सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया बचा सकता है, मतलब जो तबाही के रास्ते पे जा रहा है। और राइटर का भी यही मानना है कि जो प्रेजेंट क्राइसिस चल रहे हैं वर्ल्ड में, जैसे कन्फ्लिक्ट हो रही है, वायलेंस हो रहे हैं और बाकी चीज़ें हो रही हैं, तो इन सबसे सिर्फ और सिर्फ जो इंडियन सिविलाइजेशन और कल्चर है ना वो दुनिया को बचा सकते हैं, क्योंकि जो दुनिया है ना वो बहुत ही मटीरियलिस्टिक होती जा रही है और ह्यूमन वैल्यूज़ उनमें ज़रा भी नहीं बची हैं। जैसे मानो ह्यूमन वैल्यूज़ की जो स्प्रिंग है ना, जो बसंत है, वो सूख गई हो और मॉडर्न वर्ल्ड जो है वो वो जो है इमॉर्टल और करप्ट हो गया है पूरी तरह से। और मानो जैसे जो लव है, वो जो प्यार है अपने कल्चर हेरिटेज के लिए, आइडियलिज्म के लिए, नोबल डीड के लिए, वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। और जो इंडियन सिविलाइजेशन है वो आज भी जानी जाती है इसके मॉरल और स्पिरिचुअल वैल्यूज़ के लिए पूरी दुनिया में, ये हम सब जानते हैं। क्योंकि जो इंडिया के लोग लोग हैं ना वो आज भी रिलीजियस माइंडेड है, मतलब रिलीजन को मानते हैं और स्पिरिचुअलिटी है उनमें, टॉलरेंस है उनमें और जो है इंसानियत है, वो सब जो है ना धर्मा को समर्पित है, मतलब धर्म को फॉलो कर देते हैं एक तरह से, आ, मतलब एक तरह से कर्मा को मानते हैं, धर्म को मानते हैं। और इंडिया की जो हिस्ट्री है ना वो उसमें बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है ऐसे लोगों के जिन्होंने जो है मतलब लोगों के लिए, लोगों के कल्याण के लिए और समाज के कल्याण के लिए, लोगों की सेवा के लिए अपने सारे ऐसो और ऐसो आराम त्याग दिए थे। जैसे सबसे बड़ा एग्जाम्पल है महात्मा गांधी। हम सब जानते हैं महात्मा गांधी चाहते तो बहुत ही कंफर्ट की लाइफ जी सकते थे, लेकिन उन्होंने अपने बच्चों के लिए जो है, अपने देश के लिए जो है बहुत हार्ड लाइफ चूज़ की। लॉर्ड रामा है, प्रिंस सिद्धार्थ हैं, इन सब ने जो है अपने कंफर्ट छोड़ करके, अपने राजपाट छोड़ करके जो है बहुत ही हार्ड लाइफ जी। तो इंडियन के लिए जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मॉरल वैल्यूज, स्पिरिचुअलिज्म और यूनिवर्सल ब्रदरहुड, मतलब एकता में बिलीव रखते हैं इंडियंस। और ये जो सारे आइडियल्स हैं, ये जो सारे विचार हैं इंडिया के, ये दुनिया को बचा सकते हैं फ्रॉम डिस्ट्रक्शन और दुनिया को जो है एक सेफ प्लेस बना सकते हैं रहने के लिए। तो यहाँ पर ये जो हमारा ऐसे है इसकी समरी ख़त्म होती है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.